नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Hindustan Aeronautics limited HAL में डिप्लोमा के लिए यहाँ पर diploma technician की वैकेंसी निकल कर आई है। तो इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे कैसे आपको इसका online application form fill up करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते रहे। दोस्तों मैं बता दूं कि यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने में लोगों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर इंटर करना है, रेफरेंस नंबर कहाँ से मिलेगा, तो इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे रेफरेंस नंबर क्या है और रेफरेंस नंबर आपको कहां से मिलेगा, और स्टेप बाय स्टेप बिना गलती के आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे कंप्लीट प्रोसेस जो है, कैसे एप्लीकेशन फिलअप करना है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे। यहां पर कोई भी फीस नहीं रखी गई है और सैलरी की बात करें तो आपको पैंतालीस हजार रुपए सैलरी मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देख लेते हैं कैसे आपको online application form fill up करना है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको इसके Official Website पे चले आना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। यहां पर आप आएंगे तो देख सकते हैं यहां पर वैकेंसी का नाम शो हो रहा है हेलीकॉप्टर एमआरओ डिवीजन में यहां पर वैकेंसी निकल कर आई है HAL में डिप्लोमा वालों के लिए। तो इसका नोटिफिकेशन भी आप यहां से चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं और वैसे इसका नोटिफिकेशन वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो जाकर वो वीडियो देख लीजिए, जिससे आपको पता चल जाए कितनी वैकेंसी है और बाकी क्या क्या क्वालिफिकेशन है, बाकी सारी इंफॉर्मेशन आपको वहां से मिल जाए। तो चलिए इस वीडियो में जानने वाले कैसे आपको अप्लाई करना है। तो यहां पर देखेंगे आपको थर्ड नंबर का ऑप्शन मिल रहा है रजिस्टर टू अप्लाई ऑनलाइन का। तो सिंपली सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करके यहां पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए देख लेते हैं, यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहां पर एक रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। तो जैसे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होता है। इसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ एक सेलेक्ट कर लेना होता है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ या कैलेंडर से सेलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर HAL का रेफरेंस नंबर आपको इंटर करना है। आप रेफरेंस नंबर देख सकते हैं किस प्रकार का होगा, तो सेम इसी प्रकार का आपका रेफरेंस नंबर होगा, M R O slash H R slash D T slash. यहाँ पर जो तीन डिजिट है यही केवल चेंजेस होगा दोस्तों। यहाँ पर मेरा पाँच सौ चौबीस है, तो आप यहाँ पर पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ऐसे करके ट्राई करेंगे दोस्तों। यहाँ पर पाँच सौ के अलावा अगर वो भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो आपको यहाँ पर छह सौ एक, छह सौ दो, छह सौ तीन करना है। ऐसे ही जब तक आपको यहाँ पर सक्सेस ना हो तब तक आपको करते रहना है। तो यहाँ पर आपका जो है रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके बाद ऑब्लिक दो हज़ार बीस यहाँ पर प्रयोग करना है। तो दोस्तों यहाँ पर केवल ये तीन डिजिट आपको चेंजेस करने हैं जो कि आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो जैसे ही अवेलेबल होगा जो है वो कोई नहीं लिया होगा यहाँ पर, उस पर रजिस्ट्रेशन किसी का नहीं होगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और वही आपका जो है यहाँ पर रेफरेंस नंबर हो जाएगा। तो इस प्रकार बड़े आसानी से आप रेफरेंस नंबर फिलअप कर सकते हैं। देख देता हूं मैं फिर से एक बार बता देता हूं आपको, देख सकते हैं M R O slash H R slash D T ये सेम लिखना है। इसके बाद यहाँ पर जो है फ्लैश का चिन्ह लगाकर यहाँ पर आपको बीच के तीन डिजिट आपको चेंज करने हैं। अभी यहाँ पर चौबीस के बाद छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस आपको करना है, तीस, पचास ऐसे करते जाना है। अगर यहाँ पर पाँच सौ निन्यानवे के बाद आप छह सौ पर ले जाते हैं या कम भी कर सकते हैं। तो दोस्तों जो भी अभी अवेलेबल होगा तो यहाँ पर आपको जो है अलॉटमेंट हो जाएगा। इसके बाद स्लैश दो हज़ार बीस इंटर करके आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है।
जैसे आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर ओटीपी भेजा जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करके यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कर लेना है और आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर केवल एक बार एक मोबाइल नंबर पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये रेफरेंस नंबर आपके नेम से, आपके रजिस्टर मोबाइल से इशू हो जाएगा। इसके बाद ये रेफरेंस नंबर और कोई जो है यहाँ पर नहीं ले सकता। तो चलिए यहाँ पर जो है मैं जनरेट कर चुका हूँ, ओटीपी भी इंटर कर लिया हूँ, रजिस्टर पर क्लिक कर लिया हूँ। इसके बाद आप डायरेक्ट चलिए मैं ले चलता हूँ आपको नेक्स्ट पेज पर। जैसे आप ओटीपी इंटर करके सबमिट करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप लॉगिन हो चुके हैं, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन की स्टेप दिखाया जाएगा। टोटल आठ स्टेप में यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है। पहला स्टेप बेसिक डिटेल का, इसके बाद दूसरा स्टेप आपका पर्सनल डिटेल, तीसरा क्वालिफिकेशन डिटेल और चौथा स्टेप आपका एक्सपीरियंस डिटेल है। इसके बाद अदर इंफॉर्मेशन है, छठा स्टेप आपका फोटो सिग्नेचर अपलोड है और इसके बाद प्रीव्यू का ऑप्शन है। इसके बाद आठवां स्टेप प्रिंट का एप्लीकेशन का है। यहाँ पर कोई भी फीस पेमेंट नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड में आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। चलिए यहाँ पर एक एक स्टेप देखेंगे तो सबसे पहला डिटेल है आपका बेसिक डिटेल। तो चलिए बेसिक डिटेल फिलअप कर लेते हैं। ये दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना नेम इंटर करना है हाई स्कूल के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर आपका date of birth already select रहेगा और यहाँ पर आपकी एज की काउंटिंग भी यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पोस्ट पे सेलेक्ट करके पोस्ट सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन मिल रहा है आपको diploma technician का, तो इस पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ट्रेड सेलेक्ट करना है, जो भी आपका ब्रांच है। तो यहाँ पर तीन ब्रांचों के लिए वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और मैकेनिकल के लिए। तो यहाँ पर मैं मैकेनिकल सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका रेफरेंस नंबर शो हो रहा है जो आपने फिलअप किया था। इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ कम्युनिकेशन का डेट में आपको एक दिन पहले का डेट इंटर करना है, जिस दिन अप्लाई कर रहे हैं उसी एक दिन का पहले का आपको डेट इंटर कर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपकी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप एस सी एस टी या ओबीसी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट का डिटेल देना होगा। जनरल कैंडिडेट के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का डिटेल नहीं देना होगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको डोमिसाइल आप जम्मू कश्मीर, तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली यस नो कर देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर यस कीजिए और उसका डिटेल दीजिए, नहीं तो यहाँ पर नो कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर अगर आप मेंबर हैं, यहाँ पर देख सकते हैं पॉलिटिकल पार्टी या ऑर्गेनाइजेशन का, तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। अगर यस करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको डिटेल देना पड़ेगा, नो करते हैं तो कोई डिटेल देने की जरूरत नहीं है। इसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर पर्सनल डिटेल सेकेंड स्टेप पर आप चले जाएंगे पर्सनल डिटेल पे। तो चलिए पर्सनल डिटेल फिलअप कर लेते हैं। ये दोस्तों यहाँ पर पर्सनल डिटेल में देख सकते हैं सबसे पहले आपको अपने फादर्स का नेम इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर मदर्स नेम इंटर कर लेना है। यहाँ पर नेशनलिटी आपकी इंडियन ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगी। इसके बाद यहाँ पर जेंडर आपको चूज कर लेना है। इसके बाद मैरिटल स्टेटस में यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए मैरिड या सिंगल। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट करना है, किस स्टेट के रहने वाले, तो यहाँ पर ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपका स्टेट है सेलेक्ट कर लीजिए।
इसके बाद नियरेस्ट रेलवे स्टेशन का नेम आपको यहाँ पर इंटर करना है और एड्रेस भी उसका इंटर कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको 12 डिजिट का अपना आधार नंबर इंटर करना है। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको कंप्लीट अपना एड्रेस फिलअप करना है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आपको परमानेंट एड्रेस फिलअप करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आप अपने विलेज का नेम, यहाँ पर पोस्ट का नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम इंटर कीजिए, सिटी का नेम इंटर करना है, यहाँ पर पिन कोड इंटर कर लेना। पिन कोड जैसे इंटर करेंगे यहाँ पर आपके डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नेम ऑलरेडी शो हो जाएगा। इसके बाद आपको नीचे चले आना है और यहाँ पर देख सकते हैं आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा है और एक आपको ईमेल आईडी यहाँ पर सही सही अपना इंटर कर लेना है। इसके बाद अगर प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस आपका सेम है तो यहाँ पर टिक मार्क करेंगे, इधर का अपने आप फिलअप हो जाएगा। तो यहाँ पर एड्रेस फिलअप करने के बाद यहाँ पर नीचे आप आएंगे, सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट पेज पे चले जाना है। तो यहाँ पर आप थर्ड स्टेप पर आ चुके हैं क्वालिफिकेशन डिटेल पे। तो चलिए क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पर एक एक करके ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल में सबसे पहले आपको टेंथ का डिटेल देना है जो कि कंपलसरी है। इसके बाद यहाँ पर आपको स्ट्रीम का नेम, जो भी आपका यहाँ पर सब्जेक्ट या स्ट्रीम का नेम है तो यहाँ पर साइंस इंटर कर सकते हैं या आप पूरा सब्जेक्ट का नेम इंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, कितने ईयर का आपको कोर्स था। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, यहाँ पर किस ईयर में आप पास आउट हैं, यहाँ पर ईयर और मंथ आपको दोनों कैलेंडर से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको बोर्ड का नेम है, यूनिवर्सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप करना है। यहाँ इधर आएंगे तो यहाँ पर फुल टाइम ऑलरेडी रहेगा क्योंकि यहाँ पर फुल टाइम मांगा गया है। इसके बाद यहाँ पर रिजल्ट का आपको जो है यहाँ पर मोड सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला है मार्क और ग्रेड्स। तो यहाँ पर मैं मार्क सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैक्सिमम मार्क आपने कितना था पेपर का और आपने ऑब्टेन कितना किया है, परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट होकर यहाँ पर शो हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार अगर आपने कोई और क्वालिफिकेशन किया, जैसे ट्वेल्थ अगर आपने किया तो ट्वेल्थ का डिटेल देंगे जो कि कंपलसरी नहीं है, अगर किया है तो उसका डिटेल दीजिए। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर डिप्लोमा का डिटेल देना है, तो इस पर यहाँ पर नीचे आएंगे, ठीक क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ही ऑप्शन मिलेगा, डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, क्योंकि आपने मैकेनिकल सेलेक्ट किया है। इसके बाद यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ पर भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे मैकेनिकल के लिए, यहाँ पर एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, जो भी आपका ब्रांच है यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, तो यहाँ पर थ्री इयर्स या जो भी आपका है टेन प्लस टू की बात किए तो टू इयर्स इंटर कर सकते हैं। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, किस ईयर में आप पास आउट हैं यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है, देख सकते हैं सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद बोर्ड का नेम, जो भी आपका यूपी बीटी या जो भी आपका बोर्ड का नेम है सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर फुल टाइम ऑलरेडी सेलेक्ट है। यहाँ पर मार्किंग सिस्टम में आपको मार्क या ग्रेड सिस्टम सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर टोटल मार्क और आप टेन मार्क आपको इंटर करना है, परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट हो जाएगा। इतना डिटेल आपको इंटर करना है। इसके अलावा ट्वेल्थ किए हैं या कोई और क्वालिफिकेशन है तो डिटेल दे सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे, अगर आप हायर क्वालिफिकेशन किए हैं तो यहाँ पर यस करके उसका डिटेल देना है, नहीं तो सिंपली आपको नो पर क्लिक कर लेना है, कंपलसरी नहीं है। अगर नो पे क्लिक करते हो तो नीचे डिटेल फिलअप करने की जरूरत नहीं है। फिर इसके बाद यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो सिंपली आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पे चले जाना है। यहाँ पर आप आगे चुके एक्सपीरियंस डिटेल पे, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर उसका डिटेल आपको फिलअप करना है। अगर कोई एक्सपीरियंस नहीं तो यहाँ पर कुछ नहीं फिलअप करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करके नेक्स्ट पेज पे चले जाना है, अपलोड डॉक्यूमेंट पे। तो अपलोड डॉक्यूमेंट में यहाँ पर देख सकते हैं आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे अपलोड करना है और यहाँ पर क्या साइज है।
तो देख लेते हैं यहाँ पर जो आपका फोटो और सिग्नेचर का साइज होगा यहाँ पर 10 से 50 केबी के बीच में होगा और जो सिग्नेचर होगा ब्लैक पेन से आपको व्हाइट पेज पे जो है सिग्नेचर करके अपलोड करना है। तो यहाँ पर साइज मैंने बता दिया, यहाँ पर आप चूज करेंगे और यहाँ पर आपका फाइल जो है चूज करके यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर स्टेटस में अपलोडेड का ऑप्शन आ जाएगा, मतलब अपलोड हो चुका है। इसी प्रकार सिग्नेचर भी यहाँ पर चूज करके अपलोड करेंगे, अपलोडेड आ जाएगा, मतलब सिग्नेचर भी अपलोड हो चुका है। चलिए इसके बाद डिक्लेरेशन पे आना है, यहाँ पर टिक कर लेना है। इसके अलावा मैं बता दूं यहाँ पर फॉर्मेट होगा जेपीजी, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो चलिए इसके अलावा डिक्लेरेशन पे आपको टिक करके यहाँ पर प्रीव्यू का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना सारा डिटेल चेक कर लेना है। तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर सारा डिटेल आपके सामने इस प्रकार का शो हो जाएगा। प्रीव्यू के ऑप्शन पे फोटो शो होगा और बाकी आपने जो जो फिलअप किया सारा डिटेल्स होगा, इसको एक बार चेक कर लेना है। यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल भी शो हो रही है, यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल भी आपको चेक कर लेना है। सिग्नेचर नीचे शो हो रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैक पेन से होना चाहिए। तो इस प्रकार आपका सारा डिटेल ओके हो चुका है। अभी भी आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं एडिट का ऑप्शन मिल रहा है, बैक टू एडिट पे जाकर एडिट कर सकते हैं, नहीं तो अगर सब ओके तो यहाँ पर फाइनल प्रिंट पे आप फाइनल सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। तो चलिए फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपसे फिर एक बार पूछा जाएगा, यहाँ पर फिर से आपको फाइनल सबमिट पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए फाइनल सबमिट पर जैसे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ पर आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर केवल प्रिंट का ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ से प्रिंट पे ऑप्शन, ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसको प्रिंट निकाल लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर जो है नोटिस में आपको बताया गया इसका प्रिंट आपको पास अपने पास रखना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय इसकी जरूरत पड़ सकती है, तो इसको सेव कर ले अपने मोबाइल में या प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार बड़े आसानी से आप इसका online application form fill up कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ होम का ऑप्शन मिल रहा है, इसके आप होम पेज पर आ सकते हैं। अगर आपको किसी पेज पर आपका एरर हो जाता है या लॉगिन फेल, फेल हो जाता है तो आप किसी इसके लॉगिन सेक्शन में आकर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और date of birth enter, enter करके लॉगिन कर सकते हैं। डायरेक्ट लॉगिन करके आप फिर से फिलअप कर सकते हैं उसी जो है रेफरेंस नंबर पे। तो दोस्तों इस प्रकार फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दोस्तों इसके अलावा आपको कोई प्रॉब्लम हो रही तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।